Hello everyone, welcome to Magnet Brains. Myself Prateek Karn स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel magnet brains पर, जहां पर आपको मिलता है क्वालिटी कंटेंट, क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल बाकायदा फ्री ऑफ कॉस्ट। केजी से लेकर के class 12 तक का पूरा एजुकेशन सब मिल जाएगा आपको डिटेल्ड वीडियो फॉर्मेट में। और अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो आपको बस एक काम करना है, magnet brains का हिंदी मीडियम चैनल भी है, जा करके सब्सक्राइब कर लेना और याद से, एकदम याद से नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना। तो उससे होगा क्या ना कि जैसे हिंदी मीडियम के चैनल पर कोई वीडियो अपलोड होता है, चाहे वो रिकॉर्डिंग हो चाहे लाइव क्लास हो, तो उसकी जानकारियां, उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाएंगी। आप किसी भी कंडीशन में कुछ भी मिस आउट नहीं करेंगे। बस एक बात का आप खास ख्याल रखें, हिंदी मीडियम के चैनल पे क्लास 6 से class 12 तक का पूरा कंटेंट अवेलेबल है। कौन कौन से स्टेट बोर्ड हैं सर? एमपी बोर्ड है, बिहार बोर्ड है, यूपी बोर्ड है, राजस्थान बोर्ड है और दिल्ली बोर्ड है। और अगर आपको E-Notes या ई बुक्स चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक होगी, जा करके चेकआउट कर लेना, वहां से आप E-Notes और ई बुक्स भी अवेल कर सकते हैं। ठीक है, तो चलें अब जरा कहानी को शुरुआत देते हैं। Class 12 physics chapter 5 magnetism and matter के अंदर एक तरफा टॉपिक लेकर के आ गया हूं आपके सामने, bohr magneton. ठीक है, क्या होता है ये? एक टे, एक टेक्निकल सा टर्म होता है। ठीक है, फॉर्मूले के बीच में आने वाला एक टर्म होता है, उसे कहा जाएगा bohr magneton. और एग्जैक्टली उसका रेलेवेंस क्या है, डेफिनेशन क्या है, सब चीजें देखेंगे with entire full complete derivation के साथ। ठीक है, तो बिना समय लगाए आपको लेकर के चलते हैं इसके बेसिक आइडिया की तरफ। ठीक है, एक बात तुम सुन लो पहली फुर्सत में, मैंने पिछले क्लासेस में ही, पिछले लेक्चर्स में ही मैंने एक बात क्लियर कर दी थी कि एक करंट कैरिंग लूप जो होता है ना, एक करंट कैरिंग लूप जो होता है ना, वो भी दरअसल मैग्नेटिक डाइपोल होता है। क्या कहा था मैंने कि करंट कैरिंग लूप जो होता है ना, वो भी दरअसल क्या होता है, एक मैग्नेटिक डाइपोल होता है। मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे ये कह दूं, मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे ये कह दूं कि करंट ऐसे जा रहा है, ठीक है, अगर करंट का डायरेक्शन ये है ना बेटा, मतलब ये बात समझ जाओ कि करंट अगर ऐसे जा रहा है ना तो इलेक्ट्रॉन कहाँ जा रहा होगा, इलेक्ट्रॉन दरअसल ऐसे जा रहा होगा। ठीक है, मतलब कहने का मतलब क्या है कि करंट जो हम लेते हैं ना, वो लेते हैं कन्वेंशनल करंट। कौन सा करंट लेते हैं अपन? अपन लेते हैं कन्वेंशनल करंट, जो कि इलेक्ट्रॉनिक, जो कि इलेक्ट्रॉन के डायरेक्शन के ऑपोजिट जाता है। ठीक है, तो मान लिया इलेक्ट्रॉन घूम रहा होगा एंटी क्लॉकवाइज, तो करंट कैसा आ जाएगा, क्लॉकवाइज। बोलो कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। ठीक है, इलेक्ट्रॉन अगर घूम रहा होगा एंटी क्लॉकवाइज तो जो करंट हम लेके चलेंगे, जो हम कन्वेंशनल करंट लेके चलेंगे, वो हमको लेके चलना होगा क्लॉकवाइज। ठीक है, तो यहां पे क्या हो जाएगा बेटा, अब अगर सामने से देखो इलेक्ट्रॉन का मोशन चेक कर लिया, बस उसको इलेक्ट्रॉन का मोशन चेक करने के बाद एक बात फिगर आउट कर लो कि इलेक्ट्रॉन अगर क्लॉक एंटी क्लॉकवाइज है तो करंट कैसा होगा, क्लॉकवाइज। ठीक है, अब इस पर फोकस मत करना इलेक्ट्रॉन पे, because current तुम्हें मिल चुका है क्लॉकवाइज करंट। ठीक है, मतलब जब क्लॉकवाइज करंट होता है तो ये जो फेस होता है ना, ये ऐसे बिहेव करता है एज if ये साउथ पोल है। आया समझ के नहीं आया? आया समझ के नहीं आया? जब क्लॉकवाइज करंट होता है ना बेटा, तो ये ऐसे बिहेव करता है एज if ये साउथ पोल का हिस्सा होगा। और अगर ऐसा होता, एक अलग सिनेरियो, एक और सिनेरियो लेके चलते हैं अपन। ठीक है, जैसे मान ले ये एक अपन ने सिनेरियो ले लिया, ठीक है। मान ले अगर इलेक्ट्रॉन जो है ना वो मान लेता हूँ कि वो क्लॉकवाइज चल रहा है, अगर मान लेता हूँ कि इलेक्ट्रॉन जो है ना वो क्लॉकवाइज चल रहा है, तो भैया अगर इलेक्ट्रॉन क्लॉकवाइज चलेगा तो ऑब्वियसली जो करंट होगा वो जाएगा एंटी क्लॉकवाइज, बोलो हाँ कि ना। अगर इलेक्ट्रॉन चल रहा है क्लॉकवाइज तो जो कन्वेंशनल करंट होगा वो जाएगा एंटी क्लॉकवाइज, और जब कन्वेंशनल करंट हो जाएगा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में तो जो पोल का यहाँ पे, जो पोल यहाँ पे डेवलप होगा, मेरी बात सुनना अच्छे से, जब एंटी क्लॉकवाइज करंट होगा तो जो पोल यहाँ पे डेवलप होगा वो होगा नॉर्थ पोल, बोलो हाँ कि ना। जब एंटी क्लॉकवाइज करंट होगा तो जो पोल यहाँ पे डेवलप होगा वो हो जाएगा नॉर्थ पोल, बोलो हाँ कि ना। आया समझ में? तो भाई देख क्या होता है ना, पहली बात ये समझना, एक डाइपोल ये, एक अपने पास करंट लूप ये था, एक करंट लूप मेरे पास ये था, ठीक है। तो भाई जब मैं इस करंट लूप की बात करूंगा ना तो ये सामने से तो साउथ पोल है, ठीक है, ये सामने से तो साउथ पोल है, लेकिन पीछे इसके क्या बन रहा होगा, नॉर्थ पोल बन रहा होगा, ठीक है। तो मैं इसको लिख दूंगा कि, अ, इसका जो फ्रंट फेस है, ये फ्रंट फेस से साउथ पोल दिख रहा है, तो इसका जो बैक एंड होगा, इसका जो पीछे से फेस, अ, समझ में आएगा, ये आएगा नॉर्थ पोल के बराबर, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। और जब आप इस डाइपोल की बात करोगे, ठीक है, डाइपोल तो बन गया ना भाई, सामने साउथ पोल तो पीछे क्या है नॉर्थ पोल, हो गया डाइपोल, ठीक है। अब जरा यहाँ चेक करना, इसका जो फ्रंट फेस है, इसका जो फ्रंटल फेस है, यहाँ पे नॉर्थ पोल है, तो ऑब्वियसली जो इसका बैक साइड होगा वहां पे साउथ पोल का इंडक्शन होगा, ठीक है। So this is also a dipole one बोल दो, and this is also a dipole, इसको डाइपोल टू बोल दो, ठीक है। दोनों डाइपोल अपने दिमाग में पूरे हो चुके हैं एकदम डन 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 डन। यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर है, यस सर, यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर है, ठीक है। तो जब एक इलेक्ट्रॉन किसी भी लूप में मूव कर रहा है ना, तो वो जो लूप है वो बेसिकली करंट कैरिंग लूप है ऑब्वियसली, और करंट कैरिंग लूप जो होता है ना that is a magnetic dipole. ये क्लैरिटी आपके दिमाग में आ गई है क्या? यस सर आ गई है। और यहाँ पे ना सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये थी कि आपको ये समझ में आ जाए कि जब इलेक्ट्रॉन जा रहा है एंटी क्लॉकवाइज तो करंट जा रहा है क्लॉकवाइज, और हम जो ये सब पोल्स वगैरह बनाते हैं ना, ये सब कुछ बनता है based on the direction of conventional current, ठीक है। जो सारी पोलैरिटीज है ना, जो अपने पास एक क्लॉक फेस रूल था, क्लॉक फेस रूल क्या होता है सर? क्लॉकवाइज करंट तो साउथ पोल का इंडक्शन, एंटी क्लॉकवाइज करंट तो नॉर्थ पोल का इंडक्शन। इसका जो शानदार तरह से डायमीटर, ये जो डायग्राम वाइज जो इसका रिप्रेजेंटेशन है ना, that is basically evaluated by clock face rule, ठीक है। तो क्लॉक फेस रूल के अंदर ही हमें ये बात समझ में आई थी कि जब क्लॉकवाइज करंट होगा तो साउथ पोल का इंडक्शन होगा, जब एंटी क्लॉकवाइज करंट होगा तो नॉर्थ पोल का इंडक्शन होगा। मजेदार बात क्या है ना कि ये जो करंट जिसकी आप बात कर रहे हैं ये कन्वेंशनल करंट होता है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन के ऑपोजिट जाएगा, इस बात का ध्यान रखना, इलेक्ट्रॉन के ऑपोजिट जाएगा कन्वेंशनल करंट, ठीक है। सारे के सारे जो हमारे रूल्स हैं वो कन्वेंशनल करंट पर ही बेस्ड होते हैं। तो यहाँ पे जो समझाने वाली बात थी वो ये थी इलेक्ट्रॉन गया एंटी क्लॉकवाइज तो ऑब्वियसली फिर करंट जाएगा क्लॉकवाइज, और फिर अब उसको भूल जाओ, आप इलेक्ट्रॉन को भूल जाओ, करंट पे फोकस करो। करंट जा रहा है क्लॉकवाइज तो साउथ पोल का इंडक्शन, सामने साउथ पोल है तो पीछे कैसा हो जाएगा, नॉर्थ पोल हो जाएगा। और क्यों होगा, अरे भाई जरा गौर कर, सामने से देखने पे आपको ये अगर क्लॉकवाइज करंट दिख रहा है तो साउथ पोल बन गया। अब जब मैं इसी लूप को पीछे से देखूंगा तो वो मुझे एंटी क्लॉकवाइज करंट दिखाई देगा, मतलब नॉर्थ पोल दिखाई देगा। बोलो हाँ कि ना, ठीक है। तुम्हारे लिए अगर मैं ऐसे यहाँ पे कर रहा हूँ तो तुम मुझे बताओ कि ये तुम्हें तो क्लॉकवाइज नजर आ रहा होगा ना, तो क्लॉकवाइज मतलब तुम्हारे लिए वो साउथ पोल बन जाएगा, लेकिन मेरे एक बार नजरिए से देखो तो ये नॉर्थ पोल हो जाएगा। आया समझ? तो सामने वाले के लिए साउथ, पीछे वाले के लिए नॉर्थ हो गया ना डाइपोल, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है, दूसरा डाइपोल चेक कर, इलेक्ट्रॉन जा रहा है क्लॉकवाइज, ठीक है। इलेक्ट्रॉन जब क्लॉकवाइज घूमेगा तो करंट किस तरह से जाएगा, एंटी क्लॉकवाइज। इलेक्ट्रॉन गया क्लॉकवाइज, करंट गया एंटी क्लॉकवाइज। और जब करंट यहां पर एंटी क्लॉकवाइज मोशन में मूव कर रहा है, फिर से बोल देता हूं, जब करंट यहां पर एंटी क्लॉकवाइज मोशन में मूव कर रहा है तो भैया करंट हो गया एंटी क्लॉकवाइज, नॉर्थ पोल का इंडक्शन, सामने से नॉर्थ पोल है लेकिन पीछे से क्या होगा, साउथ पोल का इंडक्शन। तो this is also a dipole, dipole number one, this is also a dipole, dipole number two. Sir कैसा डाइपोल है ये, इलेक्ट्रिक डाइपोल के बारे में तो नहीं सोच रहे हो? नहीं sir, this is magnetic dipole. कैसा डाइपोल है? This is magnetic dipole. मेरे ख्याल में आपके दिमाग में पूरा फंडा क्लियर हो चुका होगा। तो अब यहां पे जो चीजें लिखी हुई है ना वो इसी के दम पे लिखी हुई थी, ठीक है। जरा इसको पढ़ना स्टार्ट करते हैं अपन। रेडी हो भाई? Yes sir. तो इन एवरी एटम, हर एटम में क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन जो है वो रिवॉल्व कर रहा होता है अराउंड द न्यूक्लियस, सही बात है। इलेक्ट्रॉन जो होता है वो एक फिक्स्ड ऑर्बिट में, discrete orbit, non radiating orbit भी कहा गया उसको बोर एटॉमिक मॉडल के अंदर। तो इलेक्ट्रॉन जो होता है वो न्यूक्लियस के आसपास चक्कर काट रहा होता है इन इन ऑर्बिट्स। अब होता क्या है कि एक रिवॉल्विंग इलेक्ट्रॉन जो है ना, it is like a loop of current. एक रिवॉल्विंग इलेक्ट्रॉन जो है ना, this is like a loop of current, because charge के मोशन से क्या बनता है, करंट बनता है। हालांकि हम इस बात को समझ चुके हैं कि अगर इलेक्ट्रॉन का रिवोल्यूशन जो हो रहा है, अगर वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होगा तो क्लॉक चले जाएगा, जो तो जो करंट है वो क्लॉकवाइज चले जाएगा। और अगर इलेक्ट्रॉन का जो रेवोल्यूशन है अगर वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हो रहा होगा, इलेक्ट्रॉन का जो रेवोल्यूशन है अगर वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हो रहा होगा तो जो करस्पॉन्डिंग करंट बन जाएगा वो एंटी क्लॉकवाइज बन जाएगा। समझ गए आप इस बात को? यस सर, समझ गए। तो a revolving electron is like a loop of current which has a definite magnetic dipole moment. Absolutely sir. Current के मोशन से, करंट से क्या बनता है बेसिकली, मैग्नेटिक फील्ड तो बन ही रहा है ना, तो यहाँ पर भी करंट है तो यहाँ पर भी मैग्नेटिक पोल तो डेवलप हो ही रहा है ना। तो कौन सा पोल डेवलप हो रहा है, सामने की तरफ देखा जाए साउथ पोल, और जस्ट पीछे की तरफ देखा जाए तो नॉर्थ पोल का इंडक्शन यहाँ पे हमें बहुत ही लाजमी तौर से नजर आ चुका है, ठीक है। तो when an electron, अब ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है, ये जो अपन ने पूरा लिख के रखा था ना बेटा, उसी का तात्पर्य है यहाँ पे कि जब इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा होता है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, जैसे कि यहाँ पे, ठीक है, जब इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा होता है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तब जो उसका इक्विवेलेंट करंट आता है ना, तो यहाँ पे जो करंट आता है ना वो आता है क्लॉकवाइज। क्या आपके दिमाग में ये वाला फंडा क्लियर हो चुका है? यस सर, जबरदस्त तरह से। अब तो और बेटर समझ में आ रहा होगा, ठीक है। देयरफॉर अपर फेस जो है ना वो इलेक्ट्रॉन लूप का काम करेगा like a south pole. Upper face मतलब फ्रंट फेस, ठीक है, तो फ्रंट फेस काम करेगा लाइक अ साउथ पोल, और जो लोअर फेस होगा मतलब जो बैक वाला फेस होगा वो काम करेगा एज द नॉर्थ पोल, ठीक है। तो यहाँ पे थ्योरी में लिखा हुआ था अबाउट एन इलेक्ट्रॉन जो कि एंटी क्लॉकवाइज मोशन शो कर रहा है, उसके बारे में ये रही अपने पास सपोर्टिंग थ्योरी। और मैंने उसके बाद तो ऐसे इलेक्ट्रॉन की भी बात कर ली आपसे जो कि क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव कर रहा होगा। क्या आपके दिमाग में ये सब कुछ सटीक तरह से क्लियर हो गया? एक बार मुझे कंफर्मेशन देना आप यार, क्या आपके दिमाग में यहाँ तक हर एक चीज सटीक तरह से क्लियर हो चुकी है? यस सर, क्लियर हो चुकी है, ठीक है। Now hence an atom behaves as a magnetic dipole, इसलिए एक एटम जो है ना वो बिहेव करेगा लाइक अ मैग्नेटिक डाइपोल। सटीक बात है, बिल्कुल सही बात है, बिकॉज एटम के आसपास क्या है, ऑर्बिट्स हैं, मतलब एटम मतलब बेसिकली एम्बॉडीमेंट तो उसका न्यूक्लियस ही है ना, तो उसके आसपास क्या है, ऑर्बिट्स हैं। ऑर्बिट्स में कौन मूव कर रहा है, इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन के मोशन से करंट बना, करंट से क्या बना, मैग्नेटिक फील्ड बना, और करंट लूप बेसिकली दो तरह के मैग्नेटिक, दो तरह के पोल्स बनेंगे ऑब्वियसली। मोनोपोल तो एग्जिस्ट वैसे भी नहीं करता है, वो हम लोग जस्ट प्रीवियस लेक्चर में हम लोग इस बात को प्रूव कर चुके थे by Gauss law of magnetism कि मोनोपोल तो कभी भी एग्जिस्ट नहीं करता, ठीक है। तो ये एटम जो है वो काम करेगा एज अ मैग्नेटिक डाइपोल, ये बात तो बिल्कुल सत्य वचन है, ठीक है। उसके बाद क्या लिखा हुआ है, अब यहां से ना कहानी शुरू हो जाती है bohr magneton की। मैंने क्या कहा था, डेरिवेशन होगा, ठीक है, magnetic dipole moment का डेरिवेशन होगा, और उस डेरिवेशन में एक बहुत ही प्यारा सा पैरामीटर आएगा, उसे कहा जाएगा bohr magneton, ठीक है। चलिए अब मैं आपको ना एक छोटी सी बात पे आपको और लेके चलता हूं। जैसे मान लीजिए we have this current carrying loop, ठीक है, मान लिया हमने कि we are having this current carrying loop, और जो करंट है वो यहाँ से आई अमाउंट का करंट जो है वो चल रहा है, ये जो करंट है वो आई अमाउंट का करंट जो है वो यहाँ से चल रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है सर, बहुत ही बढ़िया बात है, ठीक है। आई अमाउंट ऑफ करंट यहाँ से चल रहा है। अब देख क्या होता है, इसका जो एरिया होता है वो ए के बराबर है, ठीक है। इसका जो एरिया होता है ना, एरिया ऑफ द लूप, इसका जो एरिया है वो ए के बराबर है, और यहाँ पे जो करंट है, जो करंट है लूप का, लूप में फ्लो करने वाला जो करंट है वो आई के बराबर है, ठीक है। अब जैसे मान लेते हैं अगर यहाँ पे एन नंबर ऑफ टर्न्स होते हैं ना, तो फिर आप फॉर्मूले को एन से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ तो मैं सिंगल लूप की बात कर रहा हूँ, तो ये फंडा आपके दिमाग में समझ में आ रहा है अच्छे से, ठीक है। आप भी जानते हैं कि अगर आप इसको चेक करेंगे ना तो ये कौन सा पोल डेवलप हो रहा है यहाँ पे, सर यहाँ पे क्लॉकवाइज करंट है, तो ऑब्वियसली सर यहाँ पे सामने से तो साउथ पोल का डेवलपमेंट हो रहा है। इस बात को दिमाग में आपके अच्छे से सेट कर लेना, ठीक है। अब ध्यान देना क्या होता है, सामने साउथ है पीछे नॉर्थ है, वो तो मसला पूरा क्लियर ही था अपने दिमाग में, ठीक है।
अब यहाँ पे आता है एक टर्म जिसे अपन कहते हैं एम, एम का मतलब होता है magnetic dipole moment, ठीक है। तो magnetic dipole moment को अपन कैपिटल एम से करेंगे रिप्रेजेंट, बोलो हाँ कि ना? Yes sir, magnetic dipole moment को हम कैपिटल एम से करेंगे रिप्रेजेंट। और मैं आपको बेटा एक बात बता दूं, capital M magnetic dipole moment is basically a vector quantity. This is a vector quantity. कैसी क्वांटिटी है सर ये? वेक्टर क्वांटिटी होती है। और वेक्टर क्वांटिटी अगर है तो इसका डायरेक्शन क्या होता है पहले वो भी समझ लेना एक बार अच्छे से, ठीक है। जैसे मान ले कि if you are having a bar magnet like this, if you are having a bar magnet like this, ठीक है। अब मैं बता तो रहा हूं magnetic dipole moment के बारे में, लेकिन जरा चीजें ना क्लियर करते हुए चलना फ्रॉम इलेक्ट्रोस्टैटिक्स आल्सो। भाई वहां पे क्या था, माइनस क्यू था और प्लस क्यू था, तो यहाँ पे माइनस क्यू का रेप्लिका जो है ना वो दरअसल साउथ पोल होता है, ठीक है, और जो प्लस क्यू का रेप्लिका होता है वो दरअसल नॉर्थ पोल होता है। सर ये प्लस क्यू के रेप्लिका के लिए नॉर्थ पोल को ही क्यों चूज करा और माइनस क्यू के रेप्लिका के लिए साउथ पोल को ही क्यों चूज करा? जस्ट because अगर आप एक नेगेटिव चार्ज की बात करें तो नेगेटिव चार्ज के अंदर आती हैं सारी की सारी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, और वैसे अगर आप साउथ पोल की बात करेंगे तो साउथ पोल के अंदर आती हैं सारी की सारी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, ठीक है। उसी तरह से अगर आप एक प्लस चार्ज की बात करेंगे, प्लस क्यू की बात करेंगे, तो प्लस चार्ज से बाहर जाती हैं इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस। अगर आप एक नॉर्थ पोल की बात करेंगे तो नॉर्थ पोल से भी बाहर जाती हैं सारी magnetic field lines. That's why वो रेप्लिका उसको अपने चूज किया, ठीक है। अच्छा सर यहाँ पे इंटरेस्टिंग बात क्या है ना, इंटरेस्टिंग चीज यहाँ पे ये है कि इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट जो था ना वो माइनस क्यू से डायरेक्टेड था प्लस क्यू की तरफ। तो यहाँ से एक बात और भी लाजमी तरह से क्लियर हो गई है कि फिर तो ये रहा इसका सेंटर मान ले, ठीक है, this is the centre of the dipole. जिस तरह से, जिस तरह से इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट था माइनस क्यू से प्लस क्यू की तरफ, उसी तरह से magnetic dipole moment होता है साउथ पोल से नॉर्थ पोल की तरफ, ठीक है। और इसको अपन कहते हैं magnetic dipole moment, absolutely a vector quantity. मेरे ख्याल से यहां तक का फंडा सुप्रीमली क्लियर हो चुका है आप लोग के दिमाग में। यस सर, यहां तक का फंडा सुप्रीमली क्लियर हो चुका है, ठीक है, ये सब चीजें क्लियर है। अब जरा ध्यान देना भाई, ये तो तुमको मैंने बताया था कि about what is basically a magnetic dipole moment, ठीक है, ये वाला फंडा क्लियर है। मैं चाहता नहीं कि तुम इसको अभी इसके अंदर जोड़ो, वो तुमको बस याद दिलाने के लिए था। तो इसको तुमने अलग से ड्रॉ कर लिया क्या? अगर ड्रॉ कर लिया तो बहुत बढ़िया, because अब मैं इसको मिटा रहा हूं यहां से, ठीक है। अब मैं magnetic dipole moment के ना एक फॉर्मूले के ऊपर आने वाला हूं आपको लेकर के। ये मैं पढ़ा, पढ़ा चुका हूं मेरे ख्याल में, बस आपको याद आ रहा है कि नहीं। Magnetic dipole moment vector quantity है, तो उसके डायरेक्शन को दिखाने के लिए ही मैंने अभी आपके सामने डायग्राम पूरा प्रस्तुत कर दिया था, ठीक है। अब इसका जो फॉर्मूला होता है ना, this is basically proportional to क्या हो जाता है ना, अमाउंट ऑफ करंट। पक्की बात है, अमाउंट ऑफ करंट, ठीक है। तो भैया जो करंट है, अगर करंट ज्यादा होगा तो ज्यादा अच्छी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी, ज्यादा अच्छा स्ट्रेंथ होगा मैग्नेटिक पोल्स का, ठीक है। तो यहाँ पे करंट के प्रोपोर्शनल होता है। और एरिया of the loop, ठीक है, and that too area is a vector quantity. तो एरिया को वेक्टर क्वांटिटी की तरह ट्रीट, ट्रीट हम आज फर्स्ट टाइम नहीं कर रहे हैं। हम इससे पहले जब गॉस लॉ से पहले इलेक्ट्रिक फ्लक्स पढ़ रहे थे ना, हमने तब भी एरिया को as a vector quantity treat करके दिखा दिया था। और अगर आप एरिया को वेक्टर क्वांटिटी मानते हैं तो फिर डायरेक्शन भी असाइन करनी पड़ेगी। तो जो एरिया वेक्टर की डायरेक्शन होती है ना, वो हमेशा जिस सरफेस का आप निकालना चाह रहे हैं एरिया वेक्टर, उस सरफेस के परपेंडिकुलरली आउटवर्ड्स निकल जाएगा तुम्हारा एरिया वेक्टर, ठीक है। जैसे मान लें अपने पास ये स्मार्ट बोर्ड है, ठीक है, इसका कहां जाएगा एरिया वेक्टर, भाई टक करके बाहर आ जाएगा तुम्हारी तरफ, ठीक। तो ये अपने पास होता है magnetic dipole moment वन टर्न्स के लिए। अगर एन नंबर ऑफ टर्न्स होंगे तो एन से मल्टीप्लाई करना। अब तुम्हें याद आ गया होगा, मैंने कहा था magnetic dipole moment का फॉर्मूला क्या होता है, निया। क्या फॉर्मूला होता है, निया होता है, ठीक है। ये तो तब जब एन नंबर ऑफ टर्न्स है, लेकिन अगर एक ही टर्न होगा तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, आई इंटू ए, ठीक है। ये वाला फंडा पूरा क्लियर है, यस सर, ये वाला फंडा सुप्रीमली क्लियर है। अब जरा मेरी बात पे ध्यान देना, इसकी यूनिट क्या होगी, ठीक है। What is going to be the unit, इसकी यूनिट क्या होगी, एक बार जरा अपन इस पे ध्यान देते हैं। तो भैया यूनिट निकालना तो बड़ा आसान है, करंट इनटू एरिया है ना, तो करंट का मतलब क्या हो जाएगा, एम्पियर, ठीक है, और एरिया का मतलब क्या हो जाएगा, मीटर स्क्वायर। तो ampere metre square is going to be the unit, ampere metre square is going to be the unit of magnetic dipole moment, ठीक है। कोई फंडा पूरा क्लियर हो चुका है, चलो ठीक है, बहुत बढ़िया। तो M is equal to I into A, इस बारे में आपका दिमाग एकदम सटीक तरह से क्लियर रहना चाहिए कि हाँ भाई ये फॉर्मूला होता है, बिकॉज आगे डेरिवेशंस में आई और ए को ही तो खोलना है, ठीक है। चलें सर, यस सर, यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर हो चुका है। अब आपको लेके चलते हैं प्रॉपर डेरिवेशन के ऊपर, ठीक है। यहाँ पे जो चीजें लिखी हुई है ना, ये चीजें कैसे साकार होंगी आपके सामने, मैं आपको वो सब करके दिखाता हूँ, ठीक है। जैसे मान लीजिए, पहली बात तो ये कि एन इलेक्ट्रॉन इज, पहली बात तो क्या है कि an electron is revolving in the loop, ठीक है। An electron is revolving in an orbit, एक इलेक्ट्रॉन है जो कि किसी ऑर्बिट में जो है वो रिवॉल्व कर रहे हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, रिवॉल्व करने दो। उसका अगर अपन टॉप व्यू लेंगे ना तो top view seem something like this, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक। तो इलेक्ट्रॉन को इसके अंदर रिवॉल्व करने दो भैया, चलें भाई, इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है, मजेदार चीज, इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है, मजेदार चीज, ठीक है। अब देख क्या होता है, ये निकाला अपन ने, ठीक है। तो अब क्या होता है कि इस तरफ फिर काम करेगा तुम्हारा जो magnetic dipole moment है वो उस तरफ काम कर लेगा, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब देख क्या होगा ना, यहाँ पे पहली बात तो ये समझते हुए चलना, करंट तो डेवलप होगा, तो करंट का फॉर्मूला क्या होता है सर, करंट का फॉर्मूला होता है चार्ज अपॉन टाइम। तो करंट का फॉर्मूला क्या होता है, चार्ज अपॉन टाइम। चार्ज किसका लेंगे, इलेक्ट्रॉन का लेंगे, और टाइम हम क्या लेंगे, टाइम पीरियड लेंगे, ठीक है। चार्ज हम किसका लेंगे, इलेक्ट्रॉन का लेंगे, और टाइम हम क्या लेंगे, टाइम पीरियड लेंगे, कितना समय लगा एक चक्कर पूरा काटने में, ठीक है। तो T is the time period, टी क्या है तुम्हारे पास में? टाइम पीरियड है, और टाइम पीरियड का मतलब होता है कितना समय लगा तुम्हारे पास एक चक्कर पूरा काटने में, ठीक है। तो नाउ आप एक फॉर्मूला जानते हैं क्या? कौन सा फॉर्मूला भाई? एंगुलर वेलोसिटी का फॉर्मूला या एंगुलर फ्रीक्वेंसी। सर ये होता है टू पाई बाई टी। बहुत बढ़िया। तो अगर आई, अगर यहाँ पे ओमेगा होता है टू पाई बाई टी, तो जब मैं यहाँ से टी निकालूंगा, जब मैं यहाँ से टी निकालूंगा तो टी मेरे पास क्या हो जाएगा sir? Two pi by omega. T मेरे पास क्या हो जाएगा sir? Two pi by omega. शानदार सी बात है, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। तो अब जब मैं यहां से करंट निकालूंगा तो I is equals to क्या होता है? Q by T. तो I is equals to क्या हो जाएगा? Q मतलब E अपॉन करूंगा T, तो T क्या था? टू पाई बाई ओमेगा। तो ये क्या हो जाएगा? टू पाई यहां रहेगा बाहर और इधर आ जाएगा ओमेगा। भाई ये वाला फंडा क्लियर हो गया है क्या? यस सर, ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो चुका है। तो टू पाई यहां पे आ जाएगा, ओमेगा ई अपॉन टू पाई आ चुका है। ये अपने पास आ चुका है करंट, क्या क्या आ चुका है अपने पास? ये करंट आ चुका है, ठीक है। तो अपन इसको मानते हैं एज द फर्स्ट इक्वेशन, ठीक है। नाउ एक और चीज सुनते हुए चलना, तुम जानते हो अपन क्या करने वाले हैं। देखो magnetic dipole moment जो होता है ना वो होता है आई इंटू ए, ठीक है। तो इसका आई अपन ने निकाल दिया, अब अपन निकालने वाले हैं एरिया, ठीक है। अब क्या निकालने वाले हैं अपन? एरिया। तो ए का मतलब होता है area of the loop, A का मतलब क्या होता है? Area of the loop. तो एरिया क्या हो जाएगा सर? अगर रेडियस are के बराबर है, अगर रेडियस are के बराबर है तो एरिया क्या हो जाएगा? पाई आर स्क्वायर. अगर रेडियस are के बराबर है तो एरिया क्या हो जाएगा? पाई इंटू are का स्क्वायर। इतनी सी बात पूरी क्लियर है? यस सर। अगर एरिया ए के बराबर है, अगर एरिया ए के बराबर है तो एरिया क्या हो जाएगा? पाई इंटू are के स्क्वायर के बराबर, ठीक है सर। अब जरा गौर करते हुए चलना, नाउ अब जरा गौर करते हुए चलना अच्छे से, अब जरा गौर करते हुए चलना अच्छे से। भाई अपने पास ये जो magnetic dipole moment होता है ना, उसका फॉर्मूला क्या होता है? तो सर magnetic dipole moment का फॉर्मूला होता है I into A. Magnetic dipole moment का फॉर्मूला क्या होता है सर? आई इंटू ए होता है फॉर्मूला, ठीक है। तो आई तो अपन निकाल चुके हैं ना अभी हाल फिलहाल में। आई कितना आ चुका है अपने पास में सर? आई आ चुका है ओमेगा ई अपॉन नीचे क्या आ चुका है? टू पाई आ चुका है। उसके बाद omega E upon two pi, और एरिया क्या होता है सर? एरिया होता है पाई इंटू are का स्क्वायर। एरिया क्या होता है सर? एरिया होता है पाई इंटू are का स्क्वायर। तो यहां पे एक काम करो, सुनो तो मेरी बात, आ, पाई से पाई को निपटा दो, ठीक है। तो जो अपने पास अब बचेगा ना magnetic dipole moment, वो कितना बचेगा? हाफ ओमेगा ई आर का स्क्वायर। क्या बचेगा? Half of omega E into R का स्क्वायर। तो एक काम करें, पहले जरा आप यहां तक का स्क्रीनशॉट लेंगे कहानी का। एक काम करें, पहले जरा आप यहां तक का स्क्रीनशॉट लें, उसके बाद फिर मैं इसमें कहानी को और आगे लेकर के चलता हूं, ठीक है। तो अपने पास half omega E into R का स्क्वायर।
Half omega E into R का स्क्वायर, ठीक है। ये बन चुकी है अपने पास कौन सी इक्वेशन, मेरे ख्याल से ये थर्ड इक्वेशन होगी। फर्स्ट थी करंट वाली, सेकंड थी एरिया वाली, अब अपने पास ये जो बनी है ये बन चुकी है अपने पास में third equation. It's as simple as that sir, ठीक है। यहाँ तक कोई परेशानी तो मैं घेर रही है क्या? नहीं सर, यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर है। अब जरा गौर करना, जब इलेक्ट्रॉन घूम रहा है ना किसी भी ऑर्बिट के अंदर, तो वहां पे अकॉर्डिंग टू बोर थ्योरी तो होता क्या है कि जब इलेक्ट्रॉन घूमेगा ना तो उसका जो एंगुलर मोमेंटम होता है वो क्वांटाइज्ड होता है, ठीक है। अब एंगुलर मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, एम वी आर, और वो क्वांटाइज किसके बराबर होता है, N H upon two pi के बराबर। ये था अकॉर्डिंग टू बोर्स थ्योरी, ठीक है। तो now according to Bohr's theory, इतना तो अपन पहुंच चुके हैं थर्ड इक्वेशन तक, ठीक है। Now according to Bohr's atomic model theory या Bohr's theory, we know that जब इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है ना तो उसका जो एंगुलर मोमेंटम है वो कंजर्व्ड है। तो we know that the angular momentum, हमें एक बात पता है, we know that the angular momentum, हमें एक बात पता है कि the angular momentum of the electron, हमें एक बात पता है कि the angular momentum of the electron is conserved, ठीक है। हमें एक बात पता है कि angular momentum of the electron is conserved. क्या आपके दिमाग में यहां तक का फंडा पूरा क्लियर हो चुका है? यस सर, यहां तक का फंडा सुप्रीमली क्लियर हो चुका है कि angular momentum is basically conserved, angular momentum is basically conserved. अब जरा गौर करते हुए चलेंगे तो एंगुलर मोमेंटम का बेसिक फॉर्मूला क्या होता है, एमवीआर। एंगुलर मोमेंटम का बेसिकली फॉर्मूला क्या होता है, एमवीआर के बराबर होता है। और एंगुलर मोमेंटम किसके बराबर होता है भाई, कंजर्व्ड है तो N H upon two pi के बराबर हो जाएगा। जब एंगुलर मोमेंटम का पूरा फॉर्मूला कंजर्व्ड है, जब एंगुलर मोमेंटम का पूरा फॉर्मूला कंजर्व्ड है तो एमवीआर किसके बराबर हो जाएगा, एमवीआर किसके बराबर हो जाएगा बेटा, N H upon two pi के बराबर हो जाएगा, ठीक है। यहां तक का फंडा पूरा क्लियर है? यस सर, यहां तक का फंडा पूरा क्लियर है। अब जरा गौर करते हुए चलना, यहां पे आ गया था half omega E into R का स्क्वायर, ठीक है। अब जरा यहां पे ना खेलना शुरू करते हैं। नाउ एक बात अपन जानते हैं कि वी तो होता है आर ओमेगा के बराबर, ठीक है। क्या जानते हैं अपन, now as we know that, एक बात हम जानते हैं, now as we know that V is equals to क्या होता है, आर ओमेगा होता है। V is equals to क्या होता है, आर ओमेगा होता है। तो भाई साहब अपन एक काम करेंगे, V की वैल्यू को यहां भर देंगे, ठीक है। जैसे अपन V की वैल्यू को यहां भरेंगे तो कहानी किस तरह से आगे बढ़ने वाली है जरा गौर करेंगे। तो M था, उसके बाद जैसे अपन ने V को भरा तो V क्या हो जाएगा, आर ओमेगा. तो आर ओमेगा इंटू आर करेंगे तो आ जाएगा आर स्क्वायर ओमेगा.
क्या बोला अपन ने, आर स्क्वायर ओमेगा, ठीक है। तो एम वी आर था और वी हो चुका है आर ओमेगा के बराबर, तो एम उसके बाद वी हो चुका है आर ओमेगा, तो R square omega, R square omega आ चुका। इज इक्वल्स टू यहाँ पे क्या आ रहा है, N H upon two pi. अरे N is the number of the orbit, N is the number of the orbit, H क्या होता है यहाँ पे, प्लैंक्स कांस्टेंट होता है, two pi is just a constant, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर हो गया? यस सर क्लियर हो गया। भाई यहाँ पे ना इंटरेस्टिंग चीज ये थी कि आर स्क्वायर ओमेगा यहाँ पहले से मौजूद था, ठीक है, R square omega, R square omega यहाँ पहले से मौजूद था, तो क्यों ना यहाँ से आर स्क्वायर ओमेगा ही निकाल लिया जाए, ठीक है, क्यों ना यहाँ से आर स्क्वायर ओमेगा ही निकाल लिया जाए। तो जैसे अपन आर स्क्वायर ओमेगा को निकालेंगे ना, तो क्या हो जाएगा, ये N H upon two pi M हो जाएगा, ठीक है। क्या बोला अपन ने, जैसे अपन आर स्क्वायर ओमेगा को निकालेंगे ना, तो एन एच अपॉन नीचे क्या हो जाएगा, टू पाई एम हो जाएगा। अब मेरी बात को अच्छे से सुनते हुए चलना, ठीक है। यहाँ पे था अपने पास क्या, आर स्क्वायर ओमेगा, तो अब अपन जैसे इसको खेलना शुरू करेंगे, सेपरेशन दूं क्या पहले इसमें, अब सेपरेशन ले लो यार तुम, उसमें एक एक सेपरेशन अपन ने यहाँ पे डाल दिया, ठीक है। अब जरा गौर करते हुए चलना क्या होगा, आर स्क्वायर ओमेगा अपने पास आ चुका है N H upon two pi M के बराबर। अब जरा यहाँ पे भर दो, तो now magnetic dipole moment is equal to कितना हो जाएगा, ई बाई टू, उसके बाद क्या है, ई बाई टू के बाद क्या है, ओमेगा आर का स्क्वायर, ठीक है। तो ओमेगा आर का स्क्वायर तुम्हारे पास क्या हो चुका है, N H upon two pi M. क्या तुम्हें ये वाली बात समझ में आ गई? यस सर आ गई है। तो एम तुम्हारे पास में क्या बन जाएगा पता है, एम तुम्हारे पास में बन जाएगा ई, ठीक है, और ऊपर क्या आ जाएगा एच। अच्छा एक सेकेंड, इसको मैं ऐसे लिख देता हूँ, एन टाइम्स यहाँ पे आ जाएगा एच ई और नीचे क्या आ जाएगा चार पाई एम, नीचे क्या आ जाएगा चार पाई एम। भाई साहब ये जो फंडा अपन ने यहाँ पे अभी क्लियर आउट करा है, जल्दी आप मुझे बताएं कि आपको ये वाली बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है। जल्दी आप मुझे बताएं कि आपको ये वाली जो बात मैंने यहाँ पे लिखी है, कि आपको ये वाली बात समझ में आ गई है क्या? जल्दी से मुझे कंफर्मेशन दे बेटा आप यहाँ तक का। चले भाई फिर आगे बढ़े कहानी में। यस सर, तो अब यहाँ पे जो सबसे नाजुक मोड़ पे जो लेक्चर है यहाँ पे, ये जो एच ई अपॉन चार पाई एम है ना, इसे ही कहा जाता है bohr magneton, ठीक है। आया समझ? मैंने कहा था ना कि bohr magneton जो है ना वो डेरिवेशन में आने वाला एक बहुत ही इंपॉर्टेंट खूबसूरत पॉइंट है, यही है H E upon two pi M जो है ना, इसे कहा जाता है bohr magneton. तो अब जरा मैं इसको लिख दूं, नाउ ये जो एच ई अपॉन चार पाई एम, टू पाई एम नहीं चार पाई एम, ठीक है, एच ई अपॉन जो ये चार पाई एम यहां पे लिखा हुआ है, इसे कहा जाएगा bohr magneton और इसको रिप्रेजेंट करते हैं म्यू सबस्क्रिप्ट बी से, इसको रिप्रेजेंट करते हैं म्यू सबस्क्रिप्ट बी से। तो bohr magneton, इसे रिप्रेजेंट करते हैं म्यू सबस्क्रिप्ट बी से, कहा जाएगा इसको bohr magneton. भाई इसको याद करना ना एक देख फंडा होता है, बता रहा हूं, काफी लोगों को तो वैसे ही हो जाएगा याद, ठीक है। जैसा मेरे को याद हुआ था ना, ही ही मतलब लड़का, ठीक है। अब क्या है, नीचे है चारपाई, एक बार चारपाई का वर्ड आ गया ना तो अपना दिमाग चारपाई पे जाता है, बोलो हाँ कि ना। एक बार अगर चारपाई का टर्म आ गया, फोर पाई का टर्म आ गया, ठीक है, तो अपना दिमाग कहाँ पे जाएगा, अपना दिमाग जाएगा फिर ये चारपाई के ऊपर, ठीक है। तो अगर कोई लड़का चारपाई पे लेटा हुआ है तो he is on, he is on चारपाई, ठीक है। ये जो लड़का है वो लेटा हुआ है चारपाई पे, ठीक है, तो ही is on क्या है, चारपाई है। तो ऐसे मेरे को याद रहता है, पता नहीं क्यों कभी कभी ऐसा होता है ना, अपन कुछ पढ़ते रहते हैं तो दिमाग कहीं और ही चले जाता है, फिर वहां से क्या होता है दिमाग कहीं और है लेकिन पढ़ रहे हैं बुक, फिर वो धीरे धीरे आपस में क्या है चीजें मिलने लगती हैं, ठीक है, वो एकदम खिचड़ी बन जाती है। तो ऐसे ही कुछ हुआ होगा जब मैं 12th में रहूंगा। तो यहाँ पे एच ई अपॉन क्या हो गया, two pi M, he is on चार पाई, मास तो लगा लेना ना यार, उसमें क्या दिक्कत है, ठीक है। तो bohr magneton क्या हो जाएगा, डेरिवेशन का पार्ट नहीं है, ठीक है। तो bohr magneton क्या हो जाएगा यहाँ से म्यू बी, इसका मतलब फॉर्मूला क्या होता है, अब ये फॉर्मूला अब रटना आसान हो गया है ना, ही अपॉन चार पाई एम, ही अपॉन चार पाई एम, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अब जरा गौर करना, नाउ भाई साहब जो magnetic dipole moment आया था ना अभी अपने पास, वो आ गया था n times n times he upon चार पाई एम। इसका मतलब क्या होता है, ही अपॉन चार पाई एम का मतलब क्या हो जाएगा, bohr magneton, ठीक है। बोलो कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। तो अपन यहां से ऐसे कह सकते हैं, यहां से अपन इसको ऐसे कह सकते हैं कि बोर, ये यहां से अपन इसे कह सकते हैं कि magnetic dipole moment, क्या बोलेंगे अपन इसको यहां से कि magnetic dipole moment, magnetic dipole moment is basically in the form of quantized Bohr magneton, ठीक है, ठीक है, पक्की बात है। इसको मैं जरा लिख दूं यहाँ पे कि magnetic dipole moment, magnetic dipole moment, magnetic dipole moment is in the form of, magnetic dipole moment is in the form of, is in the quant, is in the form of quantized Bohr magneton, is in the form of quantized Bohr magneton। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है सर, ठीक है। तो अब bohr magneton की जो मतलब ये जो अपने पास magnetic dipole moment है, ये वन bohr magneton भी हो सकता है, टू टाइम्स भी हो सकता है, थ्री टाइम्स भी हो सकता है, ठीक है। तो therefore permissible, therefore permissible values of magnetic dipole moment is 1 times Bohr magneton, twice of Bohr magneton, thrice of Bohr magneton, up till अपने पास आ जाएगा n times bohr magneton। अपने पास क्या आ जाएगा, n times bohr magneton। यहां तक का फंडा पूरा क्लियर हो गया है। यस सर, यहां तक का फंडा पूरा क्लियर हो चुका है। तो भाई आप लोग को इसका स्क्रीनशॉट लेना स्टार्ट करना पड़ेगा। तो मेरे ख्याल से स्क्रीनशॉट आप लेना पसंद करेंगे यहां से, स्क्रीनशॉट आप लेना पसंद करेंगे यहां से। तो पहले बेटा जल्दी शुरू हो जाओ, <clears throat> यहाँ से शुरू करो उसका स्क्रीनशॉट। ये वाला फंडा क्लियर हो गया है, यस सर, सुप्रीमली क्लियर हो चुका है। उसके बाद हम डेरिवेशन में यहाँ तक पहुंच गए थे, मेरे ख्याल से ये वाला फंडा भी क्लियर हो चुका है, यस सर, सुप्रीमली क्लियर हो चुका है। उसके बाद फिर हम यहां तक पहुंच गए थे। ये जो मैंने बताया था ना bohr magneton के बारे में, ही अपॉन चार पाई एम, <clears throat> ये <laughs> ही जो है वो इतना पतला लग रहा है, लग रहा है ऐसे उसकी इमेज किसी ने चिपका दी है इस बिस्तर पे, ठीक है। Yes sir, clear clear clear. यहां तक का फंडा पूरा सुप्रीम तरह से क्लियर हो चुका है। और ये जो इसकी सपोर्टिंग थ्योरी थी, मैं चाहूंगा इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लें, <clears throat> ठीक है। इसकी जो सपोर्टिंग थ्योरी है मैं चाहूंगा इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लें। Okay sir, done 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 हो चुका है। अब जरा ध्यान देना भाई साहब, अब निकालते हैं अपन क्या, वैल्यू ऑफ bohr magneton. अब अपन निकालने वाले हैं क्या, वैल्यू ऑफ bohr magneton. तो magnetic dipole moment is integral multiples of integral multiple of Bohr magneton, ठीक है। तो bohr magneton को अपन म्यू सबस्क्रिप्ट बी से करते हैं रिप्रेजेंट, म्यू सबस्क्रिप्ट बी से करेंगे अपन इसको रिप्रेजेंट। चलें करें भैया, शुरुआत दें इस पूरी कहानी को। यस सर, शुरुआत देते हैं ना इस पूरी कहानी को फिर अपन, ठीक है। जरा देखो भाई, नाउ अभी हमने क्या चीज देखी थी कि magnetic dipole moment is basically n times आ गया था bohr magneton, ठीक है। एंड <clears throat> जो bohr magneton था वो उसका फॉर्मूला क्या आया था, ही अपॉन वही चार पाई पे था, ही कहाँ पे था, चार पाई पे था, बस चार पाई एम कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब देख मेरी बात समझते हुए चलना, एच जो है ना ये यहाँ पे होता है प्लैंक्स कांस्टेंट, ठीक है। अगर आपको नहीं पता है तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि H is the Planck's constant. H जो हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं ना, this is the Planck's constant, Planck's constant, ठीक है। और इस एच की वैल्यू क्या होती है, इसकी जो वैल्यू होती है वो होती है 6.636, या आप 6.6 पे ही छोड़ दीजिएगा तो 6.636 10 टू द पावर <clears throat> माइनस का 34 जूल्स, ठीक है। अब देख क्या होता है, सारी वैल्यूज को भरना स्टार्ट करते हैं अपन। एच का मतलब क्या होता है, प्लैंक्स कांस्टेंट, तो 6.636 10 टू द पावर माइनस का 34। ई का मतलब क्या होता है, चार्ज ऑफ वन इलेक्ट्रॉन, तो 1.6 10 टू द पावर माइनस 19। उसके बाद यहाँ पे 4 उसके बाद यहाँ पे पाई, उसके बाद m का मतलब क्या होगा, एक इलेक्ट्रॉन का मास, तो 9.1 10 टू द पावर माइनस थर्टी वन। उसके बाद जब आप यहां से निकालेंगे bohr magneton तो आपका अप्रोक्सीमेटली जो आंसर आएगा वो आएगा 9.27 10 की पावर माइनस का 24। अब मेरा इंपॉर्टेंट पॉइंट सुनना है यहां से, ठीक है। इसकी यूनिट की बात करेंगे अपन यहाँ पे, तो n is just a number, n is just a number. तो भैया bohr magneton की जो यूनिट होगी वो एग्जैक्टली वही होगी जो कि magnetic dipole moment की होती है। फिर से बोल दूंगा एक बार, bohr magneton की जो यूनिट होगी वो एग्जैक्टली वही होगी जो कि magnetic dipole moment की होती है। और magnetic dipole moment की यूनिट क्या होती है सर? एम्पियर मीटर स्क्वायर। इस लेक्चर में ही कंफर्म किया था मैंने आप लोग को बेटा। तो इसकी यूनिट क्या हो जाएगी? Ampere metre square, ampere meter square, ampere meter square. This is going to be the unit for Bohr magneton, this is going to be the unit for Bohr magneton. मेरे ख्याल से आपके दिमाग में यहां तक का फंडा सुप्रीमली क्लियर हो चुका होगा। भाई magnetic dipole moment की सबसे लोएस्ट वैल्यू क्या पॉसिबल है, तुम सोच के देखो बेटा, magnetic dipole moment की सबसे लोएस्ट वैल्यू क्या पॉसिबल है? वन bohr magneton, ठीक है। तो आप इसको ऐसे डिफाइन भी कर सकते हो कि one Bohr magneton is the minimum, is the lowest value possible for the magnetic dipole moment of an atomic model, ठीक है। एक एटम के लिए अगर देखा जाए तो एटम के लिए सबसे छोटा जो magnetic dipole moment हो सकता है वो हो सकता है वन bohr magneton के बराबर। भाई इतना खूबसूरत जो पहलू मैंने आपके सामने यहां पेश किया है इस टॉपिक का, क्या आपको समझ में आ गया? क्या आपको ये वाली बात समझ में आ गई है? यस सर आ गई है, ठीक है, चलें ओके, ठीक है। तो ये वाला फंडा अपना पूरा क्लियर हो चुका था और यहाँ पे डेफिनेशन आ जाती है bohr magneton की। तो bohr magneton अभी मैंने क्लियर किया आपको थोड़ी देर पहले, थोड़ी देर पहले ही क्लियर किया था मैंने इस वाले फॉर्मूले के सहारे से कि magnetic dipole moment, अरे रे रे रे, इससे नहीं करेंगे भैया, इससे करेंगे, इससे कि magnetic dipole moment is equals to n times क्या आ गया था, bohr magneton. तो अगर मिनिमम है तो n की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन। अगर मिनिमम है तो n की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन। तो लिख दें जरा इसको अपन अच्छे से एक बार कि Bohr magneton is defined as the minimum magnetic dipole moment, ठीक है। Bohr magneton is defined, Bohr magneton is defined as the minimum magnetic dipole moment associated with an atom due to orbital motion of electron, ठीक है, due to orbital motion of electron in the पहला स्टेशनरी ऑर्बिट। भाई फर्स्ट स्टेशनरी ऑर्बिट, ये जो टर्म यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया है ना, ये सिर्फ ये बताने के लिए है कि n is equal to one है, because M V R equal to N H upon two pi का जो पार्ट था वहां पे जो एन था ना, that was the number of the stationary orbit, ठीक है। ये वाला फंडा क्लियर हो चुका है, इससे क्लियर हो चुका है। अब यहाँ से एक और चीज आती है, gyro magnetic ratio of electron, ठीक है। इसका एक बेसिक सा फॉर्मूला होता है, कुछ नहीं है। मैग्नेटिक मोमेंट को एंगुलर मोमेंटम से डिवाइड कर दीजिएगा। What is magnetic dipole moment, capital M, what is angular momentum, L से कर देंगे डिवाइड। तो एल जो होता है ना वो अपने पास यहाँ पे देखो M V था, एल का मतलब क्या होता है एंगुलर मोमेंटम, जो कि एमवीआर होता है, और एमवीआर क्या होता है N H upon two pi, N की वैल्यू वन है, सारी वैल्यूज पुट करेंगे, ये आ जाएगा अपने पास में आंसर, ठीक है। लेकिन यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसपे मैं आपका ध्यान लेके चलना चाहता हूँ, that is potential energy, that is potential energy of a bar magnet, ठीक है। एक बार मैग्नेट की पोटेंशियल एनर्जी की बात करूंगा इन एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड, एक एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में, इन एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में, ठीक है। दो मिनट जरा ध्यान दीजिएगा, <clears throat> बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। लास्ट लेक्चर में अगर आप चेक करेंगे ना तो मैंने लास्ट लेक्चर में इसका जिक्र किया है, लेकिन वहां पे हम लोग electric dipole, electric dipole moment की तरफ चले गए थे। हालांकि हम जानते हैं कि इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट और magnetic dipole moment ये एक दूसरे के रेप्लिका टर्म्स होते हैं, ठीक है। चलिए अब जरा कहानी को स्टार्ट करेंगे अपन। बस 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 देखो भाई, यहाँ पे अपने पास में मान लेते हैं कोई नॉर्थ पोल का सेटअप है, यहाँ पे मान लेते हैं अपने पास में कोई क्या है साउथ पोल का सेटअप है। बोलो हाँ कि ना? यस सर, फंडा पूरा क्लियर है। वहाँ नॉर्थ पोल का सेटअप, यहाँ पे साउथ पोल का सेटअप, ठीक है सर। ये नॉर्थ पोल का सेटअप है, ये साउथ पोल का सेटअप है। अब यहाँ से निकलने वाली एकदम शानदार तरह से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, ठीक है। ये निकली पहली मैग्नेटिक फील्ड लाइन, ये निकली दूसरी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। तो ऐसे एकदम शानदार तरह से मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो है ना वो डेवलप हो चुकी हैं, ठीक है। अरे अरे इससे नहीं करना है। यहाँ पे एकदम शानदार तरह से जो है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस डेवलप हो चुकी हैं, नॉर्थ से निकलती हैं और साउथ में जाती हैं, ठीक है। अब यहाँ पे एक बहुत ही खूबसूरत सा एक बार मैग्नेट अपन प्लेस करने वाले हैं, ठीक है। और ये रहेगा बार मैग्नेट में साउथ पोल का स्ट्रेंथ, ये रहेगा बार मैग्नेट के नॉर्थ पोल का स्ट्रेंथ। बोलो हाँ कि ना? यस सर, पूरा फंडा क्लियर है, ठीक है। अब देखते हुए चलना क्या करेंगे अपन यहाँ पे। तो भाई साहब ये, ठीक है, यस सर, ये रखा अपन ने एक बार मैग्नेट अपने पास, एक्सटर्नल बार मैग्नेट, जिसमें इसको मैं मान लेता हूं कि this is the south pole, this is the north pole. Derivation बिल्कुल वैसा ही है जैसा कि इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट वाले केस में था, ठीक है। अब जरा ध्यान देना, साउथ वाले को नॉर्थ वाला खींचेगा, बोलो हाँ कि ना। तो साउथ वाले को नॉर्थ वाला खींचेगा अपनी तरफ, तो ये एक फोर्स काम कर जाएगा, और उसके बाद नॉर्थ वाले को साउथ वाला खींचेगा अपनी तरफ, तो ये एक फोर्स काम कर जाएगा, ठीक है। तो अब ये क्या हो जाएगा बेटा, ध्यान देते हुए चलना मेरी बात पे अच्छे से। ये हो जाएगा पहले वाले फोर्स का लाइन ऑफ एक्शन और ये हो जाएगा दूसरे वाले फोर्स का लाइन ऑफ एक्शन। तो जब मैं टॉर्क निकालूंगा ना बेटा, जब हम टॉर्क निकालेंगे ना टॉर्क, तो टॉर्क निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, आइदर फोर्स। टॉर्क निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा बेटा, आइदर फोर्स एक, एक फोर्स ले लो दोनों में से, आइदर फोर्स, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे अपन किससे, परपेंडिकुलर डिस्टेंस से, ठीक है। टॉर्क निकालने के लिए आइदर फोर्स को मल्टीप्लाई कर देंगे perpendicular distance between line of action of force से, ठीक है। Perpendicular distance between line of action of force से आप इसको एक, एक दफा मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। यहां तक का फंडा पूरा क्लियर है क्या? बेसिक, बेसिक फॉर्मूला है ये टॉर्क का। बताओ भाई यहां तक का फंडा पूरा क्लियर है? यस सर, यहां तक का फंडा पूरा क्लियर है। चले <clears throat> अब जरा कहानी में आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो भाई ये जो फोर्स है ना भाई, फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, Q इंटू ई होता है वैसे तो फोर्स का फॉर्मूला, ठीक है। लेकिन अब आप आ चुके हैं मैग्नेट में, तो भाई इसका पोल स्ट्रेंथ क्या है, याद रखो, याद रखो, याद रखो, याद रखो, इलेक्ट्रोस्टैटिक में चार्ज था, उसको रिप्लेस यहां पे कौन करेगा, मैग्नेटिक पोल स्ट्रेंथ इसको रिप्लेस करेगा। भाई बड़ा वाला एम क्या होता है, magnetic dipole moment होता है, वो अलग मसला है, और जो चार्ज को रिप्लेस करने वाला है मैग्नेटिक पोल स्ट्रेंथ, उसको अपन छोटे वाले एम से रिप्रेजेंट करते हैं, एम हो गया। देखो याद है भाई इलेक्ट्रोस्टैटिक में जो फॉर्मूला था ना फोर्स का, वो था F is equal to Q E। यहां पे क्या हो जाएगा, यहां पे हो जाएगा F is equal to charge की जगह पे मैग्नेटिक पोल स्ट्रेंथ, E की जगह पे मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन, ठीक है। तो फोर्स अपने पास क्या आ गया, एम भी आ गया। <clears throat> उसके बाद भाई साहब यहां पे इसका सेपरेशन डिस्टेंस कितना होगा, इसका सेपरेशन डिस्टेंस अपन ने पहले भी टू ए लेके रखा था, अभी भी इसको अपन टू ए लेके चल देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है सर इसमें। इसका सेपरेशन डिस्टेंस हमने कितना मान लिया बेटा, इसका सेपरेशन डिस्टेंस हमने मान लिया टू ए के बराबर, ठीक है। तो अब क्या होता है ना कि देखो ये इसका सेंटर था और यहाँ पे काम करेगा magnetic dipole moment और यहाँ पे काम कर रहा है मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन, तो this angle itself is theta, बोलो हाँ कि ना, ये सब पूरा फंडा क्लियर है। तो जब मैं इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस की बात करूंगा ना, ये टू ए था, ये थीटा था, तो भैया ये वाला एंगल भी थीटा हो जाएगा और जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस मेरे को रिक्वायर्ड है ना वो आ जाएगा टू ए साइन थीटा, बोलो हाँ कि ना। यस सर, अगर मैं यहाँ पे कुछ नहीं करूं, अगर मैं इतने राइट एंगल ट्राइंगल पे ये बनाते हैं उसको अपन, ये अगर मैं इसको निकालना चाह रहा हूं, इस डिस्टेंस को निकालना चाह रहा हूं, ये थीटा है, ये टू ए है, तो ये कितना हो जाएगा टू ए साइन थीटा। क्या हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा sir two A sine theta. तो भाई जब मैं टॉर्क को लिखूंगा ना यहाँ पे तो ऐसा आएगा, ये m into two A into आ जाएगा बी इंटू आ जाएगा साइन थीटा, ठीक है। ये वाला फंडा पूरा क्लियर है क्या? तो यहां से जो टॉर्क अपने पास आया है ना सर, जो अपने पास टॉर्क यहाँ डेवलप हुआ है ना, तो देखो भैया ये जो m इंटू टू ए है इसको अपन कहते हैं magnetic dipole moment. फिर से याद दिलाऊं क्या, Q into two A जो अपन ने किया था, this Q into two A was the electric dipole moment and this M into two A is the magnetic dipole moment. बड़ा वाला M आ जाएगा, ये आ जाएगा B और यहाँ पे आ जाएगा साइन थीटा। बोलो कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, बस टॉर्क आया है, डेरिवेशन पोटेंशियल एनर्जी का है, अभी तो बस टॉर्क निकाल के दिखाया आपको। इसको आप M cross B भी कह सकते हो, इसको आप एम क्रॉस बी भी कह सकते हो। भाई मुझे बस यहां तक आप कंफर्मेशन दे कि आपको यहां तक की बात समझ में आ गई है। जल्दी 3 2 1 ready go, super done and super clear, ठीक है। अब जब यहां तक का फंडा आपको पूरा अच्छे से समझ में आ गया है तो अब मैं कहानी को यहीं से शुरुआत देता हूं, ठीक है। अब मैं कहानी को यहीं से शुरुआत देता हूं। भाई टॉर्क वॉक सब अपन निकाल चुके हैं, ठीक है। अब आपको निकालना है पोटेंशियल एनर्जी, तो बेसिकली आपको वर्क करना पड़ेगा, ठीक है। अभी ये जो एंगल है उसको बोलते हैं अपन थीटा इनिशियल, ठीक है। फिर इसको अपन घुमाएंगे तो एंगल कितना होगा, थीटा फाइनल। तो भाई साहब आपको क्या करना है, पोटेंशियल एनर्जी, इसका मतलब U is equal to potential energy, मतलब U is equal to the amount of work done, it is equal to the amount of work done in moving the dipole, in moving the, this bar magnet is a dipole only, ठीक है। तो this bar magnet is a dipole only, तो टू, तो ये जो वर्क डन है ना, this is, this is done to move the bar magnet from theta initial angle से लेकर के थीटा फाइनल एंगल तक। क्या आपके दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर है? ये सब पूरा क्लियर है, ठीक है। तो भाई पोटेंशियल एनर्जी मतलब वर्क हो जाएगा, तो वर्क का फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, मतलब टाउ इंटू डी थीटा, ठीक है। अब जरा ध्यान देना, टाउ कितना आ चुका है, टाउ आ चुका है अपने पास में कितना, एम बी। टाउ अपने पास में कितना हो, हो चुका है भाई, वहां पे था पी साइन थीटा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एम बी साइन थीटा। आया समझ के नहीं आ गया? यस सर आ गया समझ में। Tau is equals to M B sine theta, उसके बाद डी थीटा। तो आपको तो निकालना है वर्क, तो आपको करना पड़ेगा यहाँ पे इसको इंटीग्रेट बोथ साइड्स, ठीक है। बिकॉज पोटेंशियल एनर्जी निकालने के लिए आपको वर्क ही निकालना पड़ता है, पोटेंशियल एनर्जी निकालने के लिए आपको वर्क ही निकालना पड़ता है, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है सर। पोटेंशियल एनर्जी निकालने के लिए आपको वर्क ही निकालना पड़ता है, ठीक है। तो जब अपन पोटेंशियल एनर्जी निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, ये इंटीग्रेशन ऑफ डी डब्ल्यू हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, एम बी आ जाएगा बाहर, और इंटीग्रेशन किसका हो जाएगा, साइन थीटा का हो जाएगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी थीटा हो जाएगा। क्या आपको यहाँ तक कोई भी परेशानी होती है? क्या आपको यहाँ तक कोई भी परेशानी होती है क्या? नहीं होती सर, ठीक है। देख क्या होता है, थीटा इनिशियल से लेकर के थीटा फाइनल कोई वर्क नहीं करा, उसके बाद डब्ल्यू अमाउंट ऑफ वर्क कर दिया। यहाँ तक का फंडा भी पूरा क्लियर हो चुका है, यस सर क्लियर हो चुका है, ठीक। अब देख क्या होता है, तो potential energy is equals to भाई एम बी अपन ने बाहर निकाल लिया, तो साइन थीटा का जो अपने पास में इंटीग्रेशन होता है वो होता है कॉस थीटा, ठीक है। ये अपने पास कितना आ चुका है, tau is equals to M B sine theta, तो साइन थीटा अरे माइनस कॉस थीटा, अरे माइनस कॉस थीटा, तो क्या हो जाएगा minus cos theta, theta initial से थीटा फाइनल तक की कहानी है। अब देख क्या हो जाएगा, potential energy is equals to minus का एम बी, और मैं फिर से बोल देता हूँ, ये जो बड़ा वाला एम मैं लिख रहा हूँ ना, this is for magnetic dipole moment, इसकी यूनिट क्या होती है, एम्पियर मीटर स्क्वायर, ठीक है। छोटा वाला एम जो अब यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, जो छोटा वाला एम था ना, that was the magnetic pole strength, ठीक है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, upper limit minus lower limit, तो कॉस थीटा फाइनल माइनस क्या हो जाएगा, कॉस थीटा इनिशियल।
अब जरा ध्यान देना, जो पोटेंशियल एनर्जी है अपने पास माइनस अंदर गया तो ये क्या हो जाएगा एम बी, और उसके बाद क्या बचेगा अंदर, theta initial minus theta final, क्या बचेगा कॉस थीटा इनिशियल माइनस क्या बचेगा कॉस थीटा फाइनल। ठीक है भाई, मेरे ख्याल से अब आप लोग को ये कहानी जो है वो जानदार तरह से समझ में आ रही होगी। जल्दी बताओ, मेरे ख्याल में ये वाली जो कहानी है पोटेंशियल एनर्जी की, अब आप लोगों को ये जानदार तरह से समझ में आ गई होगी, कोई दिक्कत नहीं रह रहा होगा। ये आ गया अपने पास में फॉर्मूला। ठीक है, this is the formula for potential energy stored inside a bar magnet placed in external magnetic field, और फिर उसको घुमाया भी गया है थीटा के एंगल से। ठीक है, और फिर उसको घुमाया भी गया है थीटा के एंगल से। क्लियर हो चुका है? यस सर, ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो चुका है। ठीक है, और यहाँ पे जो चीजें थी वो भी आप लोगों ने नोट डाउन <clears throat> कर ली हैं। ठीक है, this was all about Bohr magneton. तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। अगर आपको इस वीडियो ने हेल्प करी है ना, तो आप एक काम करें, ज़रा प्यार बरसाएं इस वीडियो के ऊपर। ठीक है, इस वीडियो को लाइक करें और सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस वीडियो को शेयर कर दो अपने सारे दोस्तों में, पूरे मित्र मंडल को बता दो कि Magnet Brains के चैनल पे फिजिक्स के प्लेलिस्ट के अंदर क्या क्या शानदार चीज़ें ऐड हो चुकी हैं और क्या ज़बरदस्त चीज़ें आप तक और भी जल्द से जल्द पहुंचने वाली हैं। अगर आपका कोई भी फीडबैक है या सजेशन है, तारीफ है या बुराइयाँ हैं या जो कुछ भी है, तो आप बड़े ही प्यार भरे शब्दों में अपनी सारी बातें मुझ तक पहुंचा सकते हैं यूजिंग द कमेंट सेक्शन। अगर आपका फीडबैक जेन्युइन लगेगा तो उस पर बिल्कुल काम किया जाएगा, दैट्स अ गारंटीड थिंग। ठीक है, इसी के साथ खत्म करते हैं इस पूरे वीडियो को। और जैसे कि आप सब जानते हैं कि Magnet Brains जो प्रोवाइड करता है वो है English medium as well as Hindi medium वाली classes with entire full complete syllabus coverage, CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board और वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। इसके अलावा अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप Magnet Brains के ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। Thank you so much.